आज हम बनाएंगे दामालू बहुती स्वारिस्ट और बहुती टेस्टी आईए रेसिपी बताते हैं हेलो एवरिवन वेलकम टू माई यूटूब चैनल टॉप चक्यादिली आज की रेसिपी है हमारी दामालू आज हम बनाएंगे दामालू यह रेसिपी बहुती टेस्टी होती है आईए रेसिपी बताते हैं यह हमने आलू ले लिये हैं एक किलो जिने इस तरीके से काट लिया ह एक चममच सउफ और एक चममच धन्या लिया है इसका भी हम पाउडर बना लैंगे आलो घमाल का मसालर ले लिया है सब्सक्राइब ल्य came एंक नमक ले लेंगे न्याइबी हम उनक मकशा ludे खाक्राइब ले लिया इंगी पेस्ट बंडल्र नमक इपोड़ सब्सक्राइब कैसरे निरस हुआ अग्षाप हमाइब खाक्राइब सॉाही ते लग करेंगे इसका भी हम पाउडर बना लेंगे और ये ले लिए हमने बड़ी लाइची, चार लॉंग ले लिए है, चार चोटी लाइची, 6-7 काली मिर्च, एक फूल ले लिया है, और ये दाल चीनी और जावेतरी ले लिए है, और ये तेज़ पात्के पत्ते ले लिए हैं, इन सब कभी पाउडर बना लेंगे, इन सब मसालो को मिलाकर हम बनाएंगे दमालू, दमालू बनाने के लिए हमने ये तेल गरम कर लिया था और इसमें प्यास जाल दी है, और इसे 2-3 मिनिट तक फ्राइच करेंगे, प्यास फ्राइच हो चकी है, अब हम इसे निकाल लेंगे, ये हमने तेल गरम कर लिया, इसमें आलू डाल देंगे, फ्राइच करने के लिए, सारे आलू को हम फ्राइच कर लेंगे, आलू फ्राइच हो चुके हैं, देखिए, अब हम इसे निकाल लेंगे, इस तरीके साम आलू फ्राइच करने हैं, अब इसमें जीरा डाल रहेंगे, अब इसमें जीरा डाल रहेंगे, प्याज और लसन अद्रक कबेश, जो प्राइच होई थी प्याई हमनों तो पेस्ट बना लिया है, तमातर का पेस्ट, धनिया, हल्दी, लाल मिर्च, नमक, अब डालेंगे सौब धनिया और गरम मसाला और तावत लाइच में पाउडर बना लिया था हमनों और बदाम को यह सब डाल दिया हमने, अब आलू दम को मसाला डाल देंगे, दो से तीन मिर्ट तक हम मसाले को भूनेंगे अच्छे से, पानी डाल देंगे इसमें, अधा कफ, अब खटाई डाल देंगे, मसाला बून कर तयार हो चुका है, देखिए, इस तरीके से हमने मसाला बून लिया है, अब इसमें आलू एक कर देंगे, अलू में एक गिलास पानी डाल देंगे, पानी हमने एड्ट कर दिया है, और बून से पंदर मिनट तक पकने देंगे दम आलू बनकर तैयार हो चुके हैं देखिए और यह गल भी गए हैं इसमें हर दनिया डाल देंगे और सर्फ करेंगे दम आलू बनकर तैयार हो चुके हैं देखिए यह रेसिपी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वाधुस्ट होती है अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो ट्राइज जरूर करना और कमेंट में बताना आपको यह कैसी लगी और हमारी चैनल को सब श्राइब करने बवाई दादा